सबका सपना होता है कि उनके घर की आने वाली बहू संस्कारी और आदर्श हो और लड़के की माँ बाप की भी यही चाहत होती है कि उनकी लड़की ससुराल में जाकर सबका दिल जीते और एक आदर्श बहू साबित हो। एकदम फिल्मी अंदाज में सुबह सुबह जिस बहू की सुरीली प्रार्थना से सभी घर वालों की आँख ना खुले, वो बहू कोई बहू होती है क्या? उसको आदर्श बहू तो कहना तो दूर, सिंपल बहू कहने का भी कोई हक नहीं होता। कोई लड़की किसी दूसरे परिवार में ब्याही ही इसलिए जाती है कि वो पूरी ज़िंदगी अपने ससुराल वालों को खाना पका पका कर खिलाती रहे और बदले में उसे कोई धन्यवाद भी ना कहे। अरे अपने को भी कोई भला thanks बोलता है क्या? खाना पकाने के बाद बारी आती है धोबी बनने की। आदर्श बहू का एक खास गुण है कि पूरे घर के कपड़े को सिर्फ़ एक्सेल की चमक देना, फिर इस्त्री करके उन चमकदार कपड़ों पर एक भी सिलवट का नामो निशान तक मिटा देना। खराब कपड़े पहनकर बाहर निकले तो लोग तो यही कहेंगे ना कि इनके घर में आदर्श बहू नहीं है क्या? अरे पति होता है तो साक्षात परमेश्वर का रूप, और परमेश्वर से भी कोई सवाल पूछता है क्या? अपने पति परमेश्वर से दुनियावी सवाल पूछकर इस जन्म के साथ साथ अपने बाकी बचे सारे जन्म खराब थोड़ी ना करने हैं। आपको पता है, आदर्श बहू की छवि दिखाती इस तस्वीर में भी एक कमी है। सिर पर घूंघट कौन रखेगा? क्या कलयुग आ गया है? सास ससुर के सामने नंगे सिर घूमना आदर्श बहू के लक्षण नहीं होते। जब ससुराल के सारे सदस्य पेट पूजा कर चुके हों, तभी आदर्श बहू पहला निवाला अपने हलक के नीचे उतारती है। आखिर भगवान को भोग लगाकर ही तो भक्त खुद प्रसाद ग्रहण करता है। अब ससुराल वाले किसी भगवान से कम है क्या? आखिर पति परमेश्वर के परिवार वाले हैं तो ईश्वर का तो रूप हुए ना। शॉपिंग, घर की आदर्श बहू को पर्सनल शॉपिंग की क्या ज़रूरत? उसे दो टाइम की रोटी मिल रही है और पहनने के लिए दो जोड़ी कपड़े, बस इतना बहुत है। बाकी सच संवर कर किसे दिखाना है? शादी तो हो गई है ना, और रहना तो घूंघट में है, फिर क्यों फालतू खर्चे करना? लो फिर वही गड़बड़ कर दी ना, सिर से पल्लू सरका दिया और लग रहा है कि बहू ने नया हेयर कट भी किया है। भाई ऐसे तो ये नहीं बन पाएगी आदर्श बहू। केवल सास ससुर की सेवा करने से कुछ नहीं होगा। जब तक सिर पर पल्लू रखकर सेवा नहीं करेगी, तब तक कोई आदर्श बहू बहू नहीं बन सकती। दिन भर का थका हारा पति जब घर आएगा तो उसके हाथ पैर दबाना भी तो आदर्श बहू का ही काम है। क्या कहा? बहू भी थकी हुई है? अरे कमाल की बात करते हैं आप। घर पर काम करके कोई थकता है क्या? कितनी बार बताना पड़ेगा कि पति साक्षात परमात्मा का स्वरूप है, उसकी सेवा करना तो आदर्श बहू का सबसे बड़ा धर्म होता है। आप क्या पति परमेश्वर की खजांची हैं, जो उनकी तनख्वाह का पूरा हिसाब किताब आप आपके पास होना चाहिए? नहीं ना? तो फिर अपने काम से काम रखिए। और यूँ भी औरतों का पति की तनख्वाह पर नजर रखना अच्छी बात नहीं होती। भला कोई भक्त अपने भगवान से उनकी आमदनी के बारे में पूछता है कभी? आदर्श बहू के माता पिता के लिए उनकी बेटी की शादी हो जाना किसी तोहफे से कम है क्या?
उनके लिए तो यही ज़िंदगी भर का तोहफा है कि उनके कंधों से बोझ उतर गया। फिर भले ही इस तोहफे के लिए उन्हें अच्छी खासी रकम क्यों ना खर्च करनी पड़ी हो। इस तोहफे के बाद किसी और तोहफे की इच्छा करना उनके लालच की निशानी होती है। हाँ, बेटी के ससुराल वालों को तोहफे भेजना उनका धर्म होता है। दोस्तों, इस बात पर आप क्या कहते हैं? आप अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आगे इसी वीडियो और जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.